हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। आज थोड़ा सा तबीयत अच्छा लग रहा है और सबसे पहले तो आप सभी को होली और shab-e-baraat की ना बहुत बहुत मुबारक, और बहुत लेट में विश कर रहा है, लेकिन हाँ तो बस आज दोनों एक ही साथ है। तो अभी दोपहर का टाइम है, एक, एक या डेढ़ बज रहा था, पूरा घर धुल चुका है। सवा बारह बजे तक ना मैं सो रही थी और एकदम हिम्मत नहीं हो रही थी, वीकनेस बहुत ज़्यादा हो रही थी ना। लेकिन दोनों बच्चों को उदास बैठ के देखे ना तो मेरा मन एकदम नहीं किया, क्योंकि त्यौहार के दिन बच्चे उदास हों तो ऐसा तो अच्छा नहीं लगता ना। तो मैं फटाक से उठी और फिर रूम वूम साफ़ करने लगे, तो दोनों बच्चे मिलके पूरा रूम धोए हैं, पंखा, खिड़की, दरवाज़ा से लेके सारा वही लोग काम किए थे। बस मैं थोड़ा सा उन लोग की हेल्प कर रही थी। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैं नहा वहा के, और अभी मैं टाइम बता दूँ तो साढ़े तीन भी नहीं हुआ था, और मैं यहाँ पे ना फातिहा के लिए हलवा, हम लोग के यहाँ क्या है ना कि सूजी का हलवा या आटे का हलवा वो गीला वाला बना के और दोस्ती रोटी के साथ फातिहा होता है। तो बस यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ, आटा वाटा सब कुछ सान चुके हैं। मैं सोची ना कि नहा के जैसे ही उठे वैसे ही मैं फातिहा का बनाने लगी कि अगर मैं लेट जाऊंगी तो फिर क्या होगा ना कि मेरी हिम्मत टूट जाएगी और हो सकता है कि मैं ना बना पाऊँ और घर में किसी और को आता नहीं है। वैसे तो घर हम लोग का पास ही में है, ये बोले कि अगर तुमसे नहीं हो रहा है तो घर ही पे करवा देंगे, लेकिन फिर जब मेरी थोड़ी सी अच्छी तबीयत लगी और अच्छा लगता है ना कि घर में त्यौहार के दिन थोड़ा सा रौनक हो, तो फातिहा हो चुका है। और ये जो चिराग था वो भी हम लोग जला चुके हैं, मोमबत्ती ये जला रहे हैं। तो आज हवा बहुत तेज़ चल रही है, जिसकी वजह से ना ऊपर का जितना भी लगाए थे वो सब हवा से बुझ रहा है, लेकिन चलिए ठीक है, जैसा भी जल रहा है जल रहा है। और हम लोग अभी घर जा रहे हैं क्योंकि मेन हम लोग का घर तो वही है। तो यहाँ पे फातिहा वातिहा करवा दिए। <laughs> और ना आज सुबह तक हिम्मत नहीं थी कि कुछ <laughs> जितना भी हिम्मत है, पूरा रूम वूम धोए हम लोग, खिड़की दरवाज़ा सब साफ किए, तैयार हो गए और फातिहा सब हो चुका है। और चलिए चलते हैं घर। अस्सलाम वालेकुम बाजी। बाजी पहले आ तो हम लोग घर पर आ चुके हैं और ये जो वीडियो है ये जुनैद बना रहा है। आज सुबह से ना मैं कुछ भी नहीं बना रही थी, तो जिया ही वीडियो बनाई, जो वहाँ का आप लोग को क्लिप मिला वो जिया बनाई थी। और जैसे ही मैं यहाँ पे घर पर आई ना तो सारे बच्चे हल्ला करने लगे कि आज आप ब्लॉग नहीं बना रही हैं। तो एक अंदर से, अ, बहुत ज़्यादा ना, अ, हिम्मत मिलती है बच्चों से कि हाँ कुछ करने की। तो आज शायद मैं सोची थी कि मैं कोई भी ब्लॉग नहीं बनाऊंगी, लेकिन सारा आज क्रेडिट बच्चों को जाता है। ये जुनैदी वीडियो बना रहा है और ये सबसे पहले अगरबत्ती जला रहे हैं, हेलमेट भी <laughs> नहीं उतारे।
और यहाँ पे सारे बच्चे ना अभी सब लोग मोमबत्ती जला रहे थे और जब हम लोग को देखे तो एक जैसे ना होता है कि मैं हमेशा कहती हूँ आप लोग से कि घर में कोई भी त्यौहार हो ना तो बच्चे और बड़े सब लोग बस निगाह लगाए रहते कि अभी तक नहीं आए ये लोग, अभी तक नहीं आए, क्योंकि आज हम लोग को थोड़ा सा लेट हो गया, नहीं तो हमेशा हम लोग पहले ही आ जाते। तो सिर्फ फातिहा के चक्कर में कि फातिहा हो जाए उसके बाद हम लोग आए यहाँ पर, तो क्योंकि यहाँ पर आइए ना तो फिर थोड़ा देर इंसान बैठ जाता है। यहाँ आने के बाद मेरे ख्याल से हम एक घंटा यहाँ पे थे, एक से ज़्यादा ही थे, और उसके बाद फिर हम लोग घर गए थे। तो यहाँ पे मैं बच्चों से बोल रही थी कि अब चलो ऊपर, लेकिन बच्चे हैं ना कि सबको नीचे जैसे मोमबत्ती जलाने में बड़ा <laughs> मज़ा आता है। बच्चे हैं ना तो वो चाहते हैं ना कि हर चीज़ में वो लोग शामिल हो, और मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। सारे बच्चे ना मुझसे बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे देखिए तो अभी तक बच्चे ना लगा ही रहे हैं। और आज ना हवा इतनी तेज़ थी, इतनी तेज़ थी कि कैंडल ना लग ही नहीं रहा था, और इतनी हवा चल रही थी ना कि वो बार बार बुझ जा रही थी, लेकिन फिर भी बच्चे नहीं हार मान रहे थे। अभी आप लोग देखिएगा ऊपर कि कितनी मेहनत से ये लोग कैंडल जलाए थे और उसके बाद जाके थोड़ी सी वीडियो बनी थी और काफ़ी देर तक कैंडल था, ये नहीं कहेंगे कि हाँ थोड़ा देर था कैंडल, लेकिन उसके बाद बुझ गया था। तो यहाँ पे मैं सब बच्चों को बोली कि पहले ऊपर चलो और उसके बाद, क्योंकि फिर अंधेरा भी हो जाता है ना तो अच्छा नहीं लगता बच्चों के लिए कि हाँ सुनसान हो जाता है। तो मैं बोली कि सबसे पहले ऊपर चलते हैं और ऊपर में एक पहले कैंडल लगाते हैं ताकि थोड़ी सी रोशनी हो तो बच्चे आ जा सके। और पहले तो ये जो सीढ़ी में नहीं लगा था रेलिंग, तो और मुझे टेंशन लगता था कि कहीं बच्चे गिर ना जाए, लेकिन हाँ अब ये है कि डर नहीं है। तो ये देखिए बच्चे कितने एकदम जोश से ना लगा रहे हैं और मैं सिर्फ और सिर्फ वीडियो बना रही थी। मुझे ना इन लोग कुछ करने ही नहीं दे रहे थे, मैं डर रही थी कि ऐसा ना कि बच्चे जल जाए। और ये देखिए मैं आप लोग को ये दिखा रही थी कि चार बच्चे हैं और वो देखिए चारों एकदम कोनों पे लगे हुए हैं और हवा चल रही थी ना जिसकी वजह से, लेकिन देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और बार बार सभी बच्चे ये कह रहे थे ना कि इतना बड़ा माशाल्लाह घर है कि इतना कितना भी कैंडल लगा दीजिए तो कैंडल कम पड़ जाता है, तो पड़ जाता ही है कैंडल कम। तो यहाँ नीचे भी देखिए ना सिफा बार बार वो कैंडल हवा से बुझ जा रहा था और बच्चे बस मोमबत्ती जलाने में एकदम लगे हुए थे। ये देखिए माचिस जला रही है, अब इसकी जब निगाह ऊपर आएगी ना <laughs> तो बहुत अच्छा लगता है। सही बता रहे हैं, वहाँ जाते हैं ना घर पे तो मन लग जाता है, फिर आने का मन नहीं करता। और अभी अगर टाइम बताएं तो साढ़े आठ हो रहा है और मेरा अभी तक खाना भी नहीं बना, क्योंकि आज इनकी मॉर्निंग की शिफ्ट थी तो ये आए तो कुछ आ नहीं पाया था, जैसे कि नॉनवेज। तो अब ना बिना उसके ना फिर अधूरा अधूरा सा लगता है कि कुछ ना कुछ बनना है ना। और घर पे भी हम लोग बहुत टाइम लगा दिए, क्योंकि जब सब लोग एक साथ बैठे, क्योंकि मैं बताई ना कि बाजी भी आई है, मैं सलाम <laughs> करी, तो सब लोग एक साथ इकट्ठा होते हैं जब भी कोई त्यौहार होता है ना तो सब लोग आ जाते हैं। तो वहाँ पे जब सब लोग बैठे थे तो हम लोग भी बैठ गए, तो फिर काफ़ी टाइम हो गया। तो ये जब आए ना तो मुझे यहाँ घर पे छोड़ के और उसके बाद गए थे लेने के लिए नॉन वेज। तो मटन आएगा तो मटन बनेगा, मटन और दोस्ती रोटी तो है ही, और थोड़ा सा पुलाव बनाएंगे ना तो सबके लिए हो जाएगा।
तो यहाँ पे मैं और जिया दोनों लोग लहसुन और प्याज लेके बैठे हैं, छीलेंगे। और क्योंकि लेट तो वैसे भी हो गया तो इसीलिए जिया को भी बैठाए, हम बोले चलो जल्दी जल्दी छीलते हैं। और मोमबत्ती जब हम लोग आए ना तो जल रही थी, कुछ ना कुछ मोमबत्ती जल रही थी, लेकिन जो ऊपर में थी ना तो वो बुझ गई थी, लेकिन फिर हम लोग नीचे लगा दिए। तो अच्छा लग रहा है ना, देख के काफ़ी अच्छा लगता है। और आज मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे ख्याल से जब मैं बेड पे पड़ी थी ना तब मुझे ज़्यादा वीकनेस लग रही थी, लेकिन हाँ जब काम का वो था तो फिर उसके बाद जोश एकदम बना रहा, तो मैं सारा काम कर ली। और और अब यहाँ पर मैं बना रही हूँ चाय, क्योंकि शाम को हम लोग एक बार चाय पिए थे, उसके बाद चाय नहीं पिए थे। तो यहाँ पे मैं चाय बना रही हूँ और साथ ही साथ में मटन बना रहे हैं। और ये व्लॉग जिया बना रही है, क्योंकि मैं तो दो दिन ऐसा आराम कर लिया <laughs> ना, उसके बाद क्या होता है ना, आदत ख़त्म हो जाती है। तो जिया ही वीडियो बनाई, मैं तो भूल ही गई थी कि हाँ वीडियो भी बनाना है। तो ये देखिए कितना यमी यमी सा मटन एकदम बन रहा है, बहुत अच्छा बना था। मैं बहुत बार सोचती हूँ कि आप लोग के साथ रेसिपी शेयर करेंगे, रेसिपी शेयर करेंगे, लेकिन फिर क्या होता है ना, ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है। और मैं आप लोगों के लिए सोची थी कि मैं एक अपना अलग से चैनल बनाऊंगी, क्योंकि आप लोग के बहुत सारे कमेंट आते हैं हमेशा कि ये रेसिपी शेयर करिए, वो शेयर करिए। और बहुत लोगों ने मुझे आइडिया भी दिया था कि एक चैनल और बना लीजिए। और मैं सोची भी थी, लेकिन कहते हैं ना कि जब कोई नया काम स्टार्ट करिए ना तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि करे कि नहीं करे, करे कि नहीं। मैं सबसे पूछ रही थी कि करे कि नहीं करे, और मुझे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा। लेकिन हाँ, अगर आप लोग चाहेंगे, आप लोग कहेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर शुरू करेंगे। और ना एक डर तो वाकई बना रहेगा कि हाँ पता नहीं आप लोग को पसंद आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन जवाब ज़रूर दीजिएगा। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। I hope कि आप लोग को अच्छा लगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।